खुले में शौच मुक्त भारत के तहट देश के अलग-अलग हिस्सों में मुहिम चलाई जारी है लेकिन राजस्थान को खुले में शौच मुक्त बनाने के लिए प्रशासन एक अनोखा फर्मान चारी किया है जिला प्रशासन ने कहा है कि जिन घरों में शौचाले नहीं होगा उनके घरों की बिजली काड़ दी जाएगी राजिस्तान के भीलवाड़ा जिला प्रशासन ने जिले को खुले में शौच मुक्त बनाने के लिए सक्त कारवाई करने का आदेश दिया है जिले के जहासपूर तहसील के गांगी थला गाउं के SDM ने कहा कि जिन घरों में शौचाले नहीं बनेंगे उन सभी लोगों के घरों में लगे बिजली कनेक्शन काड़ दे जाएंगे निर्देश में कहा गया कि पेम मोदी के मिशन के तहट अब तक इस गाउं में केवल 19 प्रतीशत लोग ही शौचाले का इस्तमाल करते हैं जिससे विकास नहीं होबा रहा है SDM ने लोगों को सक्त संदेश देते वे कहा कि अगर 15 दिनों में शौचाले का निर्माट कार्य शुरूर नहीं किया गया तो गाउं के सभी घरेलू कनेक्शन काड़ दे जाएंगे दरसल SDM ने ऐसा फर्मान इसलिए जारी किया है क्योंकि कुछ दिन पहले जिले की ही भीलवाडा में फिल्म टॉयलेट एक प्रेम कथा की तरह ही एक घटना घटी है जहां एक महिला ने घर में शौचाले ना होने के कारण पती के खिलाप तलाग की अरजी दायर की है जिसे कोट ने स्वीकाद ही कर लिया है साथ ही जच ने कहा कि ये महिला के प्रती कुरता और सामाजिक कलंग है